अूज कल gluten-free diet काफी trend में है खास कर जब weight loss की बात आती है तो इस diet को काफी लोग follow करते हैं gluten-free diet कई तरह से फायदेमन्द हो सकती है हाला कि लंबे समय तक इसे follow करने से आपकी health को कई तरह के नुकसान भी हो सकते हैं ग्लूटेन फ्री डाइट का मतलब है कि अपने खाने से ऐसे फूट्स को हटा देना जिन में ग्लूटेन मौजूद होता है। ग्लूटेन फूट जादा मात्रा में लेने से शरीर में मोटापा, कब्स, गैस आदी की समस्या भी हो सकती है। दरसल ग्लूटेन एक तरह का प्रोटीन है जो की गेहूं और अन्य अनाज में पाया जाता है। कई लोगों को इस प्रोटीन से ऐलर्जी होती है, जिस वज़ा से वे इस डाइट को फॉलो करते हैं। अगर आप सिर्व वज़न गटाने के लिए ग्लूटेन फ्री डाइट को फॉलो करना चाह रहे हैं, तो इससे आपको फायदे की जगा नुकसान हो सकता है। ग्लूटेन फ्री डाइट में फायबर नहीं होता, जिसकी कमी आपके डाइजेस्टिफ सिस्टिम को परिशान कर सकती है। वज़न कम होने की जगा बढ़ भी सकता है, बिना डॉक्टर की सला के इस डाइट को फॉलो ना करें। अगर कुछ रिसरचेस की माने तो ग्लूटेन फ्री डाइट टाइप 2 डाइबिटीज का खत्रा भी पैदा कर सकती है। जब पैंक्रियाज इंसुलिन की मात्रा नहीं बना पाते, तो इसे टाइप 2 डाइबिटीज हो सकती है। ऐसा शरीर में ग्लूटेन की कमी से ही हो सकता है। ग्लूटेन फ्री डाइट में आइरन और फॉलेक असेट की कमी होने के कारण शरीर में हेमोगलोबिन की कमी हो सकती है। जिसके परिणाम स्वरूप हॉर्मोनल इंबालेंस हो सकता है। हर फूड में अपनी एक खासियत होती है, निूट्रियंट्स होते हैं, इसलिए अपनी डाइट में हर तरह के फूड को शामिल करना चाहिए, ताकि बॉडी को हर वो निूट्रियंट मिले जिसकी उसे जरूरत है.